स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Anju madam में। आज मैं आप लोगों के समक्ष भुवनेश्वर प्रसाद द्वारा रचित आज़ादी की नींद एकांकी के उद्देश्य को लेकर उपस्थित हूँ। आज़ादी की नींद एकांकी वेस्ट बंगाल काउंसिल के क्लास 11 के सिलेबस में है। तो क्लास 11 के बच्चों के लिए आज का वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो आज मैं इस एकांकी के उद्देश्य को लेकर उपस्थित हूँ। क्लास शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को यह जानकारी देना चाहती हूँ कि आज़ादी की नींद एकांकी के शीर्षक की सार्थकता और आज़ादी की नींद एकांकी में निहित व्यंग्य से संबंधित दो वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हो चुका है और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो जिन बच्चों ने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है वे लिंक को क्लिक करके पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देख लें। यह पाठ आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और उद्देश्य तो विशेष करके इम्पॉर्टेंट है। इन सारे प्रश्नों को आप अगर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि परीक्षा में इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न पूछा गया है। तो खूब ध्यान से सुनिए और बात को समझिए। तो चलिए आरंभ करती हूँ। आज़ादी की नींद भुवनेश्वर प्रसाद उद्देश्य। भुवनेश्वर प्रसाद द्वारा रचित आज़ादी की नींद एकांकी का उद्देश्य स्वतंत्रता पश्चात प्राप्त आज़ादी के मोह भंग की स्थिति। तात्पर्य यह है कि हमने आज़ादी के पहले आज़ादी व आज़ाद भारत का सपना देखा था, पर वह आज़ादी दिल्ली में है और दिल्ली से चली, परंतु आम आदमी तक पहुंच नहीं पाई। यह एक विडंबना है। यही सत्य कवि रामधारी सिंह दिनकर की कविता समर शेष है में अभिव्यक्त हुई है। तो यहाँ पर आप एक उदाहरण दे सकते हैं किसका? कवि रामधारी सिंह दिनकर की कविता समर शेष है, जिस कविता में कवि ने ऐसी भावनाओं को ही अभिव्यक्त किया है, ऐसी समस्या को ही प्रस्तुत किया है। देखिए क्या है कविता। सकल देश में हालाहल है, दिल्ली में हाला है, दिल्ली में रोशनी शेष भारत में अंधियाला है। इसके साथ ही कवि दिल्ली से प्रश्न करते हैं, अटका कहाँ स्वराज, बोल दिल्ली तू क्या कहती है, तू रानी बन गई, वेदना जनता क्यों सहती है। ये एक कटु सत्य है जो रामधारी सिंह दिनकर जी ने अपनी कविता में व्यक्त किया है कि सकल देश में हालाहल, हालाहल मतलब जहर, विष, और हाला का अर्थ है शराब। यानी दिल्ली में ऐसो आराम, सुख, समृद्धि सब कुछ है, लेकिन पूरे देश में गरीबी है, अभाव है। इसे ही कहा गया है हालाहल।
दिल्ली में रोशनी शेष भारत में अंधियाला है। जो कुछ भी है अच्छा वो दिल्ली में है, लेकिन बाकी पूरे भारतवर्ष में अंधकार फैला हुआ है। ये अंधकार क्या है? अत्याचार, गरीबी, शोषण का अत्याचार है। कभी दिल्ली से प्रश्न पूछते हैं, अटका कहाँ स्वराज? स्वराज यानी अपना राज, ये जो हमें आज़ादी मिली वो कहाँ अटक गई? बोल दिल्ली तू क्या कहती है? दिल्ली से प्रश्न है, तुम बताओ तुम क्या कहना चाहती हो? तू रानी बन गई वेदना जनता क्यों सहती है? और दिल्ली में सब कुछ है, दिल्ली में हर तरह की सुख सुविधा, समृद्धि सब कुछ है, लेकिन और समस्त देश की जनता जो है वेदना सह रही है, व्यथित है, दुखी है। यही सत्य एकांकीकार ने अपने एकांकी आजादी की नींद में प्रस्तुत किया है। तो ये स्पष्ट हो जा रहा है कि एकांकीकार ने भी इसी बात को बतलाया है कि आज़ादी कुछ लोगों तक सीमित रह गई, आज़ादी पूरे भारतवर्ष के जन जन तक नहीं पहुंची है। एक लंबे संघर्ष के बाद हमारे देश ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन आज़ादी प्राप्त की थी। तब से लेकर आज तक आधी शताब्दी से भी अधिक समय बीत चुका है। लेकिन आज़ादी किस तरह की होती है, आज़ादी कैसी होती है, यह सवाल आज भी आम आदमी के मन में। आज़ादी से पहले गरीब से गरीब आदमी अपना जीवन यापन कर लेता था, परंतु आज़ादी के बाद महंगाई व भ्रष्टाचार के मार ने आम आदमी का जीना बेहाल कर दिया है। आज़ादी के पहले तो लोग यह सोचकर सब्र कर लेते थे कि विदेशियों यानी अंग्रेज़ों का शासन था, परंतु आज आज़ादी के बाद तो अपने ही लोग लूट खसोट में लगे हुए हैं। आज वर्तमान समय में पहले जैसा कुछ भी नहीं रह गया है। महंगाई के साथ साथ पुलिस व न्याय व्यवस्था तक भ्रष्ट हो चुकी है, जिसका खामियाजा आम जनता भरती है। स्वराज प्राप्ति के सारे सपने न जाने कहाँ चले गए। तो ये जो बात है कि आज़ादी से पहले लोग तो यह समझते थे कि ब्रिटिश शासन है, अंग्रेज हमारा शोषण कर रहे हैं, चलो वे तो दूसरे हैं, वे अपने नहीं हैं, वे हमारे अपने कोई नहीं हैं। लेकिन आज़ादी के बाद इस बात का दुख होता है कि अपने ही लोग अपनों का शोषण कर रहे हैं, यानी भारतीय ही भारतीय का शोषण कर रहा है। जो सपना हमारे देश के नेताओं ने देखा था वो सारे सपने धरे के धरे रह गए। महंगाई, भ्रष्टाचार इतना अधिक बढ़ चुका है कि एक आम आदमी का जीवन यापन करना बड़ा ही मुश्किल हो गया है। तो हर स्थिति में अगर देखा जाए तो इसका खामियाजा कौन भरता है? आम जनता भरती है। तो यह स्थिति हमारे देश की हो गई है। मुझे यहाँ पर कवि दुष्यंत कुमार की एक कविता जो क्लास ट्वेल्व में पढ़ाई जाती है, वो याद आ रही है। वह कविता इस प्रकार से है। कविता का शीर्षक है, हो गई है पीर पर्वत सी। और कविता की पंक्ति इस तरह से है, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर, हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। इस कविता में भी कवि दुष्यंत कुमार जी ने इसी समस्या को उजागर किया है कि भ्रष्टाचार, महंगाई, अत्याचार आम जनता पर इतना भारी पड़ रहा है कि अब इसके खिलाफ एक विद्रोह की आवश्यकता है। एक विद्रोह होना चाहिए, जैसा कि इन्होंने कहा है, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। जब देश आज़ाद होने को था उसी समय से नेताओं के हाव भाव ने लोगों के मन में शंका उत्पन्न करने लगी। जैसा कि एकांकीकार ने यह बतलाया है कि आज़ादी की प्राप्ति में नेता, कवि, चिंतक सबकी भूमिका होती है। सभी अपने अपने तरीके से आज़ादी को हासिल करने में भूमिका निभाते हैं, लेकिन यही आज़ादी तब मजाक बन जाता है जब अगली पंक्ति के लोग खुद को मसीहा और निर्णायक के रूप में प्रस्तुत करने लगते हैं। पेशेवर नेता का यह कथन नेताओं के निष्ठुर व्यक्तित्व को दर्शाता है जब वह नौकर को जवाब में कहता है, नौकर अब ई सब ना होई, अब कुछ और होई। पेशेवर नेता क्या कहता है, अब का होई, इसका मुंह बंद कर दो, सीसा पिलाकर इसकी हड्डियां भारी कर दो, कुछ करो, कुछ तुरंत करो। यानी जो व्यक्ति आज़ादी को पाने का सपना देखेगा, जो व्यक्ति समाज के महंगाई और भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाएगा, उसके उसके आवाज़ को बंद करने की चेष्टा की जाती है। इस प्रकार एकांकीकार ने लोगों को आज़ादी की नींद की खुमारी से जगाने का प्रयास किया है। वे सच्चे मनुष्यत्व और शोषण मुक्त समाज के पक्षपाती हैं। उन्होंने परंपरा, संस्कृति व सभ्यता, विद्रोह, यथार्थ, आदर्श, हास्य व्यंग्य आदि सभी को एकांकी में प्रस्तुत किया है। उन्होंने जीवन को कटु सत्य से जोड़ने का सफल प्रयास किया है और इस प्रकार व्यक्ति को समाज और देश की आज़ादी की नींद से जगाने की चेष्टा की है। तो ये है इस एकांकी का उद्देश्य। उम्मीद करती हूँ कि एकांकी का उद्देश्य आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आज का यह विषय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लाइक करें और सभी मित्रों में इसे शेयर ज़रूर करें जिसे इसकी आवश्यकता है, सभी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ, एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।